Hello twelvethians, welcome back. आज की क्लास में Flamingo बुक के Poetry सेक्शन में किस तरह से full marks सिक्योर किए जाएं, आपके साथ कुछ टिप्स शेयर कर रहा हूं। लेकिन टिप्स से पहले Poetry सेक्शन को क्वेश्चन पेपर में कितने मार्क्स का वेटेज दिया जाता है और किस तरह से दिया जाता है, इसको समझना जरूरी है। आपको क्वेश्चन पेपर में दो एक्सट्रैक्ट मिलेंगे, 6 मार्क्स का एक एक्सट्रैक्ट होगा टोटल 12 मार्क्स के लिए। ये एमसीक्यूज पर बेस्ड होंगे। इसमें आपको क्वेश्चन के 4 ऑप्शंस मिलेंगे, आपको राइट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। साथ ही साथ कुछ क्वेश्चन नॉन एमसीक्यूज होंगे, उसमें आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा, वो किस तरह के क्वेश्चन होंगे आगे अभी आपके साथ में शेयर करूंगा। एक आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन करना होगा, 2 मार्क्स में 40 से 50 वर्ड्स में उसको आपको कंप्लीट करना है। 1 LAQs, LAQs means long answer type question, 5 marks में 120 से 150 वर्ड्स में आपको उसको कंप्लीट करना है। सो टोटल 19 मार्क्स का वेटेज एग्जाम में Poetry सेक्शन को दिया जाता है। यदि इसमें सेशन 23-24 में कुछ चेंजेस होते हैं, CBSE द्वारा सिलेबस रिलीज होने पर कुछ अगर ऐसा होता है, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बस Early Birds Class से टच में रहना है। नाउ कौन-कौन सी पोएम्स को इंक्लूड किया गया है? My Mother at 66, An Elementary School Classroom in a Slum, इसे सेशन 22-23 में डिलीट कर दिया गया है। देखते हैं क्या CBSE इसको अभी डिलीट ही रखता है या किसी और पोएम को डिलीट करता है, इसको इंक्लूड करता है। तो CBSE के द्वारा जब हमें सिलेबस मिल जाएगा, let's see what happens. Keeping Quiet, A Thing of Beauty, A Roadside Stand और Aunt Jennifer's Tigers. 6 poems total आपके सिलेबस में हैं और यहाँ एक अभी डिलीट हो चुकी है, उम्मीद करते हैं यह डिलीट ही रहेगी। अब आगे हम समझते हैं कि जो हमारा क्वेश्चन पेपर है बच्चों, पहले जो हमारे एक्सट्रैक्ट आते थे वो बहुत इजी आते थे, बस आपने एक्सट्रैक्ट को पढ़ा और उससे रिलेटेड क्वेश्चन को बहुत सिंपली आंसर कर दिया जाता था। लेकिन सेशन 22-23 से इन क्वेश्चंस के पैटर्न में बहुत चेंज हुआ है, बिग चेंज है। अभी आपको मैं ये क्वेश्चन दिखाता हूँ किस तरह के क्वेश्चंस में चेंजेस आए हैं, उसको फिर कैसे हम अच्छे से उनको कर पाएंगे। सो यहाँ अभी मेरे साथ आप कनेक्शन में रहिएगा। यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन पेपर है उसके आपके साथ शेयर करूँगा। Answer in one word one sentence, इसमें आपको एमसीक्यूज नहीं मिलता है, आपको सेल्फ ही आंसर वन वर्ड में या वन सेंटेंस में करना होता है। In the given lines the poet is feeling, आपको इस तरह के क्वेश्चंस का भी सामना करना पड़ेगा, ये फेस करने पड़ेंगे कि जो लाइन दी गई है, जो एक्सट्रैक्ट दिया गया है, उसमें पोएट की फीलिंग कैसी है। चार ऑप्शन मिलेंगे आपको, वहाँ आंसर सेलेक्ट करना होगा। यहाँ क्वेश्चन इस तरह से भी हो जाता है, गिवन लाइन में पोएट का मूड कैसा है, ऑप्शन मिल भी सकते हैं, नहीं भी मिल सकता है। Yes, replace the underline word with its antonyms synonyms. आपको क्या होगा, आपको सेंटेंस दिया जाएगा, उसमें से एक्सट्रैक्ट में से ही एक लाइन को वो कवर करेंगे, उसमें से ही किसी वर्ड को अंडरलाइन कर दिया जाएगा, उसका एंटोनिम्स आपसे कंफर्म कर सकते हैं, उसका सिनोनिम्स आपसे कंफर्म कर सकते हैं। आइडेंटिफाई द राइमिंग स्कीम, भाई जो भी एक आपका एक्सट्रैक्ट होता है उसकी राइमिंग स्कीम होती है, A A B B A A B C, so वो इस तरह क्वेश्चन आता है। पोएटिक डिवाइस और फिगर ऑफ स्पीच क्वेश्चन आता है। Choose the option that displays the same poetic device, question को इस तरह से ट्विस्ट करके भी दिया जाता है, आपको वो ऑप्शन चूज करना है जो, जो कि पोएटिक डिवाइस आपको दी जाएगी उससे रिलेट करते हुए चार पोएटिक डिवाइस आपको दी जाएंगी, वो आपको कंफर्म करना होगा कि कौन सा ऑप्शन आपके लिए करेक्ट है। कंप्लीट द एनालॉगी, इस एनालॉगी में आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, चार ऑप्शन में क्या होगा आपके लिए, चार ऑप्शन इस तरह से चार ऑप्शन मिलेंगे कि आपको तीन तो ऑप्शन दिए होंगे, एक ऑप्शन आपको और चार ऑप्शन में से सेलेक्ट करना होगा जो उस एनालॉगी को कंप्लीट करेगा। उसमें वो वर्ड अपोजिट भी हो सकते हैं, वर्ड मीनिंग भी हो सकते हैं और वर्ड सिनोनिम्स भी हो सकते हैं, वो क्वेश्चन पर डिपेंड करता है। आपको एग्जाम में दो स्टेटमेंट पर बेस्ड भी क्वेश्चन मिलेंगे, दो स्टेटमेंट दिए होंगे उसमें से आपसे ट्रू है वो दोनों स्टेटमेंट फॉल्स हैं या एक फॉल्स है एक ट्रू है, ऐसे क्वेश्चन बनाए गए हैं। फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन आपको मिलेगा। फ्रेज आपको आइडेंटिफाई करनी होगी, उसमें भी क्या करेंगे, आपको चार फ्रेजेस दे दी जाएंगी और फिर पूछा जाएगा कि भाई इनमें से कौन सी फ्रेज इससे मैच कर रही है। Next thing, what does the phrase indicate, कि एक आपको फ्रेज दी जाएगी वो ही एक्सट्रैक्ट में से ली जाएगी और उस फ्रेज वो क्या इंडिकेट करती है, चार ऑप्शन मिलेंगे, आपको सेलेक्ट करना है। इज इट नाउ एक क्वेश्चन इस तरह का भी आ रहा है, सेलेक्ट एन एप्ट टाइटल, एक सुटेबल टाइटल उस एक्सट्रैक्ट के लिए जो चार लाइन आपको दी जाएंगी उसका क्या टाइटल है, पूरी पोएम का नहीं, उस एक्सट्रैक्ट का। तो क्वेश्चंस को बड़ा ट्विस्ट कर दिया गया है। Choose the word that means the same as, यहाँ पर क्या होगा, आपको एक वर्ड को चूज करना होगा, चार वर्ड आपको दिए जाएंगे जो एक सेम एज मतलब उसका सेम मीनिंग होगा। ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता है कि ऐसे आपको एंटोनिम्स फाइंड करना है या सिनोनिम्स फाइंड करना है, ऐसे आपको मीनिंग फाइंड करना होगा। एक क्वेश्चन इस तरह का आता है, whom does we refer in the above line, इन ऊपर दी गई लाइन में वी किसको रेफर करता है, ही किसको रेफर करता है, शी किसको रेफर करता है, आई किसको रेफर करता है, दिस किसको रेफर करता है। सो कुल मिलाकर क्वेश्चंस को बहुत ट्विस्ट किया गया है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आपको अब दिए जाएंगे। लेस अब आगे अभी समझते हैं, जाइएगा मत, मेरे साथ जुड़े रहिएगा। पेपर को टर्न कर लेता हूँ। ये देखिए, मैंने आपके लिए कुछ टिप्स भी प्रिपेयर की है जिससे आप फुल मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। करना क्या होगा, अगर आप Poetry सेक्शन में फुल मार्क लाना चाहते हैं, read and understand the poem, poem को अच्छे से पढ़ना है और समझना है, word to word, English to English और इंग्लिश टू हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में। Learn the meaning of difficult words, जो भी उसमें डिफिकल्ट वर्ड्स आएंगे उनको अंडरलाइन कर लेना, फिर उनके ऊपर मीनिंग लिख लेना, उनको लर्न भी करना होगा। Understand the tone of the poem, जब आपको पोएम पढ़ाई जाएगी आपके टीचर के द्वारा उसकी कैसी टोन है समझ लेना, पोएट का मूड कैसा है, हर लाइन में पूछा जाएगा यह पोएट का मूड कैसा है, यहाँ पोएट का मूड कैसा है, समझ लेना।
पोएटिक डिवाइस और फिगर ऑफ स्पीच तोते उड़ा देती हैं अगर आपने इनकी प्रिपरेशन नहीं की। सो पोएटिक डिवाइस और फिगर ऑफ स्पीच आपकी सिमली है, मेटाफर है, पर्सोनिफिकेशन है, ऑक्सीमोरॉन है, इमेजरी है, सिंबलिज्म है, कुछ नई भी हैं जो आपने पढ़ी नहीं होंगी, पढ़ लेना, सब वीडियोस अवेलेबल हैं। Practice of rhyming scheme, rhyming scheme की प्रैक्टिस कर लेना। और बच्चा पार्टी, एक चीज़ शायद आपको अटपटी लगेगी लेकिन बिल्कुल कंफर्म है, क्योंकि अभी ना तो बुक्स ऐसी अवेलेबल हैं और ना ही अब आपके सामने सैम्पल पेपर जो आएगा वो आपको मिलेगा नवंबर या दिसंबर में। सो बेटर है अपने सीनियर से, सीनियर से ना हो तो किसी शॉपकीपर से सैम्पल पेपर जो 22-23 का है उसको कलेक्ट कर लेना। इसकी हेल्प से आपको इस तरह के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की और आप वेट करते रहेंगे आप बहुत लेट हो जाएंगे। तो मेरा यहाँ सजेशन है आप सैम्पल पेपर कलेक्ट कर लें 22-23 का। जब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर जब भी नया सैम्पल पेपर आएगा उसको ज़रूर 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 लेना है, तभी आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर पाएंगे। और बच्चा पार्टी, वीडियो में आप लास्ट तक मेरे साथ बने रहे, thanks for that, really thanks for that. बस यहाँ मेरी एक बात और समझ लेनी है, वो बात यह है अगर CBSE द्वारा इस क्वेश्चन पेपर में जो पैटर्न अभी मैंने आपके साथ क्वेश्चन का शेयर किया है या कोई पोएम एक्सक्लूड की जाती है, इंक्लूड की जाती है, वो आपको मैं अपडेट कर दूंगा। बस CBSE का जैसे ही हमें क्या मिलता है CBSE द्वारा रिलीज़ जो हमें सिलेबस मिलेगा उसकी वेट है, इसलिए लेकिन वेट क्या करना शुरू कर दीजिए, थोड़े कुछ चेंजेस होते हैं आपको अपडेट कर दूंगा। ओके, सो आप मेरे साथ यहाँ तक रहे एंड आपने मेरे इस वाले बोर्ड को भी सपोर्ट किया, thanks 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 for that. And किसी तरह का डाउट है, कन्फ्यूज़न है, मुझे आप कमेंट में राइट करें। और आज की क्लास अगर आपके लिए फ्रूटफुल रही है लाइक करें, शेयर करें और बच्चों कमेंट भी कर दिया करो। आपके कमेंट के एंकरेजमेंट देते हैं अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए और मेरी कोशिश रहती है मैं आपको अच्छे से अच्छी चीज़ें आप तक प्रोवाइड करता रहूँ। सो Early Birds Class पर अगर नए हैं विद द बेल आइकन इसे सब्सक्राइब भी कर लेना। Till then take care, God bless you all.